इजबुल्ला और इस्राइल का वार्ट पलट वार्ट खतरनाक रूप लेता जा रहा है दोनों पक शेक दूसरे पर हावी होने के लिए जोरदार हमला दोन रहे है इस्राइली सेना लेबनान पर हमलों के साथ साथ जमीन से भी धावा बोल चुकी है हिजबुल्ला लड़ाके भी इस्राइली हमलों का माकूल जवाब देकर युद्ध की आग को लगातार बढ़ा रहे है ऐसी आशंका जताई जाने लगी है कि इस्राइल का लेबनान में जमीनी ऑपरेशन का फैसला गलत साथ होता नजरा रहा है हिजबुल्ला ने अपने हमलों को धार देकर इस्राइली शेहरों तक को धहलाना जारी रखा है इस सिल्सले में हिजबुल्ला के कामिकेज ड्रोन के स्क्वाइटरं से राजधानी तेलवीव के पहारी इलाकों पर हमला किया समू ने बताया कि लड़ाकों ने इस्राइल को सबक सिखाने के मकसद से जुर्दार हमला किया मगर हिजबुल्ला ने दावा किया कि ड्रोन हमले से इसराइल को नुकसान पहुशता है सोचल मीडिया पर शेयर किये पुटेज में इसराइली शेहर की इमारतों के उपर एक ड्रोन को उड़ते हुए देखा गया हलाकि अब तक इसकी सटीक पुष्टी नहीं हो पाई है प्रेस टीवी की रिपोर्ट के मुताबिक हाइफा शहर के पश्चिम में केरियत एलेजर में इसराइली एर बेस, इन मारगालियट मिलिट्री बेस, केरन नफ्ताली में संचार बेस और गोलन हाइट्स में होउमा बेस को रॉकेट, बेराज, ड्रोन, स्क्वाइडरन और तोप खाने के दोले से निशाना बनाया गया है हिजगुल्ला ने इसराइल की पैदल सेना को भी निशाना बनाने का दावा किया जो रामिया पोजीशन से लेबनान में घुसपैट की कोशिश कर रही थी लड़ाकों ने एक काइड़ेट मिसाइल से हमला किया इससे बड़ी संख्या में इसराइली बलों को नुकसान पहुंचने का दावा किया गया है हिजबुल्ला लड़ाकों ने पूर्वी लेबनान में अल मर्ज गाउं के पास इसराइली सेनिकों से जमावरे को रॉकेट बैरास से निशाना बनाया बाद में लड़ाकों ने इसराइली ठिकानों पर रॉकेट से बंबारी करने का दावा किया सबों ने इसराइल पर तब तक हमले करने की कसम खाई है जब तक इसराइल गाजा और लेबनान में हम लोग रोक नहीं लेता इस बीच इसराइली सेना ने कथित तौर पर उत्तर मध्य सीमा पर जारीत, सुमेरा, स्टूला, नेटोवा और इवन मेनाचेम की बस्तियों को मिलिटरी साइट घोशित किया इन इलाकों में आम लोगों के भी घुसने पर रोक लगा दी गई है पाना जा रहा है कि यहां से इसराइल को अपने ओपरेशन चलाने में बड़ी मदद मिलेगी वहीं हिजबुल्ला के एक UAV ने हर्जलिया रिटार्मेंट रोम पर निशाना बनाया इससे बड़े नुकसान का दावा तो जरूर किया गया है मगर किसी के हताहत होने की खबर नहीं सामने आई इस बीच इसराइली सेना ने दक्षडी लिबनान में अपना जबीनी ओपरेशन जारी रखा लिबनान के और जादा गावों को खाली करने का आदेश दिया गया है इसराइली सेना हिजबुला के बुनियादी ढाचे को जड़ से खत्म करने के चलते जबरदस्ट एक्षन मोड में है भीते दिनों इसराइल पर दरजनों रॉकेट दागे जाने की बात सामने आई जिसमें हाइफा, सफद और कई उत्तरी इसराइली शहरों में अलर्ट सहरें बजा इस दोरान हिजबुला ने कहा कि समू के प्रात्मिक्ता दुश्मन को खराना और उन्हें हमला रोकने के लिए मजबूर करना है मगर वो हमले को रोकने के लिए किसी भी कोशिश के लिए तयार है तेलवीव तो केवल शुरुवात है, इसराइल ने अभी तक बहुत कम देखा है झाल झाल झाल